चलिए अब बात करते हैं HALALI RIVER के बारे में। अच्छा, तो इसका नाम HALALI RIVER क्यों पड़ा? तो बेसिकली हुआ क्या था, जब नाइनटीन सेंचुरी, ओके, नाइनटीन सेंचुरी में यहाँ पे एक बंदा था दोस्त मोहम्मद, ठीक है। दोस्त मोहम्मद के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे हम हिस्ट्री सेक्शन में। अभी के लिए जान लो, एक बंदा था दोस्त मोहम्मद, ठीक है, वो एक वॉरियर था और एक नवाब कह सकते हैं वो था। तो उसकी लड़ाई हुई यहाँ पे, ठीक है, HALALI RIVER के तट पे, और यहाँ पे लड़ाई की वजह से ये रिवर इतना लाल हो गया, इसका नाम ही रख दिया गया HALALI RIVER। दोस्त मोहम्मद खान ने बहुत सारे, अ, वेरियर्स को मारा था और वो वेरियर्स के जो खून है उस खून की वजह से ये रिवर पूरा लाल हो गया था, इसलिए इसका नाम HALALI RIVER रखा गया है। अच्छा, हम और डिटेल में देखते हैं इसके बारे में। चलिए, तो बेसिकली आपका HALALI RIVER स्टार्ट होता है भोपाल में, ठीक है। तो ये है आपका भोपाल और यहाँ से आपका HALALI RIVER स्टार्ट होता है और ये स्टार्ट होता है और फिर एक ही डिस्ट्रिक्ट में और जाता है, वो है विदिशा। तो बेसिकली दो डिस्ट्रिक्ट में बहता है, एक है आपका भोपाल और दूसरा है आपका विदिशा, दो डिस्ट्रिक्ट। तो मैंने मार्क भी किया है, एक है आपका भोपाल और दूसरा है विदिशा। भोपाल से स्टार्ट होता है और विदिशा में जाके ख़त्म हो जाता है। इसकी दो तीन चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट देखने लायक। पहली बात ये है आपका बेतवा रिवर, ठीक है, बेतवा रिवर। तो बेतवा रिवर बेसिकली आपका स्टार्ट होता है वैसे रायसेन में, इसमें थोड़ा गलत मार्क किया है, ठीक है, वो बेसिकली स्टार्ट होता है आपका रायसेन में और बेतवा रिवर के साथ ये ज्वाइन होता है। ये है आपका बेतवा रिवर और यहाँ पे है आपका HALALI RIVER, ठीक है। और HALALI RIVER और बेतवा रिवर जहाँ पे ज्वाइन होता है उसको कहते हैं त्रिवेणी घाट। और इस एरिया जो त्रिवेणी घाट है वो बसा हुआ है बेसनगर में और ये बेसिकली विदिशा में है, ठीक है। तो बेसिकली ये दोनों मिलते हैं आपके विदिशा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, विदिशा में। और विदिशा में एक जगह है बेसनगर, बेसनगर, ठीक है, बढ़िया। और बेसनगर में जो संगम होता है आपका जो, अ, HALALI RIVER और जो बेतवा रिवर, ठीक है, बेतवा रिवर में जाके गिरता है HALALI RIVER, ठीक है। उस एरिया में बीच में यहाँ पे इस एरिया को कहते हैं त्रिवेणी घाट, ठीक है, याद रखना त्रिवेणी घाट बहुत इंपॉर्टेंट है एमपीपीएससी के पर्सपेक्टिव से। तो त्रिवेणी घाट में जाके गिरता है आपका HALALI RIVER बेतवा रिवर में। अच्छा, अब एक और चीज़, तो ये है आपका त्रिवेणी घाट, ठीक है। यहाँ पे इसके जस्ट करीब करीब 200 मीटर दूर यहाँ पे एक पिलर है, ठीक है, यहाँ पे एक पिलर है। अब पिलर क्या होता है? पिलर बेसिकली स्तंभ, ठीक है, स्तंभ। मैं इसको एक मिनट हटा देता हूँ पूरा, ठीक है। तो HALALI RIVER के पास एक स्तंभ है और इस स्तंभ का नाम है हेलियोडोरस पिलर, ठीक है, हेलियोडोरस पिलर। तो हुआ क्या था, ये जैसे आपका भारत है, ठीक है, ये आपका भारत है, ठीक है, मैं थोड़ा अच्छे से समझा देता हूँ, ठीक है, ये है आपका भारत। माफ़ कर देना, मैं तो थोड़ा ग्राफ गंदा बनता है हमेशा मेरे से, बट आपको ग्राफ अच्छे से करना चाहिए क्योंकि आपको मेंस लिखना है, ठीक है, एमपीपीएससी मेंस लिखना है, उसमें ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए जो भी हो, तो ये आपका भारत है और इस एरिया में, ठीक है, इस एरिया में एंशिएंट टाइम में बहुत सारे इंडो ग्रीक्स रहते थे, ठीक है, इंडो ग्रीक्स, इंडो ग्रीक्स, ठीक है, इंडो ग्रीक्स रहते थे और ये बेसिकली हमारे दुश्मनी थे, ठीक है। तो मौर्य काल में, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य ने इनमें से एक को हराया था। अच्छा, ये इंडो ग्रीक्स आए कहाँ से? हुआ क्या कि जो ग्रीक है, ग्रीक कंट्री, वो जो कि यूरोप में है, वहाँ से ये लोग आए थे अलेक्जेंडर द ग्रेट के साथ, अलेक्जेंडर द ग्रेट, ठीक है, अलेक्जेंडर द ग्रेट। अब अलेक्जेंडर द ग्रेट पंजाब में पोरस, पोरस को तो आप जानते ही होंगे, पोरस महाराज, तो उनके साथ लड़ाई हुई थी और पोरस महाराज हार गए थे। यही सच है, पोरस महाराज हार गए थे। पोरस महाराज हारने के बाद ये हुई थी बात कि अलेक्जेंडर पंजाब से आगे बढ़े नहीं, क्योंकि उनके जो सैनिक थे उनको डर लगने लग गया था, क्योंकि पोरस को ही उनने बहुत मुश्किल से छल कपट से हराया था, ठीक है। ये आपकी पोरस की आर्मी थी, ठीक है, और ये लोग अलेक्जेंडर ने क्या किया, एक आर्मी को आगे से भेजा और एक आर्मी पीछे से आके हमला कर दिया था। यही सच बात है, यही हुआ था, ठीक है। और उसमें वहाँ पे बारिश भी हुई थी, बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे और पोरस के पास हाथी भी थे। तो अलेक्जेंडर की जो आर्मी थी वो बहुत मुश्किल से इसको हरा पाई थी और अलेक्जेंडर पहली बार इतनी मुश्किल से जंग जीता था। इससे पहले उसने बहुत सारी बहुत बड़ी बड़ी आर्मीज को हराया था, पर पहली बार वो इतनी मुश्किल से जंग जीता था। तो ग्रीक्स, ठीक है, वो ग्रीक्स समझ गए थे कि यहाँ पे इंडिया में लड़ना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये सिर्फ एक छोटा सा राजा था पोरस। वहाँ पे ना, ननंद नाम के, ठीक है, ठीक है, ननंद नाम के राजा भी थे, वो पूरा यहाँ पे उनका राज्य था, ठीक है। पोरस यहाँ पे छोटा सा एक राजा था बस, ठीक है। तो ननंद नाम के राजा थे, ननंद वंश था। तो बेसिकली उनकी आर्मी और बड़ी थी और स्ट्रॉन्ग थी, उनका मिलिट्री सिस्टम बहुत ज़्यादा था, इकोनॉमी भी बहुत अच्छी थी। तो उनको समझ में आ गया कि इंडिया में जाना मुश्किल है, तो उनने कह दिया कि सर हमें माफ़ कर दो, हमको वापस घर जाना है। तो अलेक्जेंडर ने कहा चलो ठीक है, हम वापस चलते हैं। तो क्या किया अलेक्जेंडर जब वापस जा रहा था, उससे पहले यहाँ पे जितने भी एरियाज उसने कॉन्कर किए थे वहाँ पे उसने अपने जनरल्स लगा दिए, ठीक है, तो मैं अब यहाँ पे राज करना है। और उसके बाद एक दो साल बाद अलेक्जेंडर की डेथ हो जाती है। तो बेसिकली होता क्या है कि यहाँ के जो ग्रीक जनरल्स थे, जो यहाँ पे जो रुके थे, उनने यहाँ की जो औरतें उनसे शादी कर ली। तो बेसिकली धीरे धीरे वो एसिमुलेट हो गए अपने कल्चर के साथ, ठीक है। और उनमें से एक राजा था, ठीक है, उसने एक अपना एम्बेसडर भेजा था इंडिया में, ठीक है। वो एम्बेसडर आके रुका था विदिशा साइड में और उस एम्बेसडर का नाम था हेलियोडोरस। अच्छा, अब हेलियोडोरस की खासियत यह है कि उसने हिंदुइज्म एक्सेप्ट कर लिया था, वो हिंदू बन गया था, ठीक है, स्पेशली वैष्णविज्म। हिंदुइज्म में सेक्ट है, उसमें से एक सेक्ट का नाम है वैष्णविज्म, उसने वैष्णविज्म एक्सेप्ट कर लिया था। अच्छा, अब क्या किया, अब उसने जब हिंदुइज्म एक्सेप्ट कर लिया तो उसने एक स्तंभ खड़ा किया, ठीक है, हिंदुइज्म। उस स्तंभ का नाम है गरुड़ा स्तंभ, ठीक है। और वो गरुड़ा स्तंभ पास है त्रिवेणी घाट के, त्रिवेणी घाट से सिर्फ 200 मीटर दूरी पे है त्रिवेणी घाट से। और मैं एक्चुअली गया हूँ, बहुत अच्छी जगह है, ठीक है, बहुत प्यारी जगह है त्रिवेणी घाट के पास। तो बस यही चीज़ है। अच्छा, अब एक और चीज़ है, बेसिकली आपका जो HALALI RIVER है वो एक और चीज़ के लिए फेमस है, वो वहाँ पे एक हलाली डैम भी बनाता है, ठीक है। डैम के बारे में देखना उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली आपको याद करना है कि 1973 से, से यहाँ पे बनना स्टार्ट हुआ था हलाली डैम। और बेसिकली एक बड़ा सा डैम, उतना बड़ा भी नहीं है, ठीक ठाक लेवल का डैम है। और ये बेसिकली आपका भोपाल और विदिशा के बेसिकली बॉर्डर के बीच में आता है, ठीक है। मैं आपके जस्ट ये वीडियो ख़त्म होते ही आपका थ्री डी व्यू स्टार्ट हो जाएगा, उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा हलाली डैम के बारे में, ठीक है। तो इसमें आपने देख लिया कि ये बेटवा से जाके मिल जाता है, ठीक है। ये है आपका HALALI RIVER, ये जाके मिल जाता है आपका बेटवा से। बेटवा और HALALI RIVER के संगम पे फंसा हुआ है आपका त्रिवेणी घाट। त्रिवेणी घाट है बेसनगर में और बेसनगर है आपका विदिशा में। बस इतना ही जानना है, ठीक है। अब थ्री डी व्यू देखते हैं। चलिए हम अब देखने वाले हैं three D view HALALI RIVER का। तो बेसिकली ये है आपका भोपाल, ठीक है। भोपाल जो मेन सिटी सेंटर है उससे थोड़ा ही दूर में ये आपका HALALI RIVER फॉर्म होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये है आपका HALALI RIVER। और जैसा कि बहुत सारे रिवर्स में होता है एमपी के, यहाँ पे ये छोटी-छोटी नहरें बन के ये HALALI RIVER बन रहा है, ठीक है। ये है आपका HALALI RIVER। तो आप देख ही रहे हो ये काफ़ी छोटे-छोटे सिटीज़ से जा रहा है, ठीक है। और एक छोटा सा एक रिवर उसको ज्वाइन किया है, तो वो कौन सा रिवर है वो उसको देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको देखना है ये आगे बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा चेक बाँध बना हुआ है, वो भी ज़्यादा उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, देखने लायक है नहीं। तो हमको अब आगे जाना है। अच्छा, अब हलाली की दो तीन चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। एक तो स्टार्ट होता है आपका भोपाल में और ये बेसिकली एंड होता है आपका विदिशा में। तो हम अभी भोपाल में ही हैं और अब ये विदिशा को पहुंचने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली अब आ गए हैं हम हलाली डैम पे, ठीक है। तो ये है आपका बड़ा सा हलाली डैम, ठीक है। मैं दिखाता हूँ डैम। तो बेसिकली ये है आपका हलाली रिजर्वायर, डैम नहीं हलाली रिजर्वायर, ठीक है। ये है आपका हलाली रिजर्वायर। तो ये है आपका हलाली रिजर्वायर, देखो कितना बड़ा है, ठीक है, बढ़िया सा बड़ा सा है। और इसकी बेसिकली खासियत है कि डैम यहाँ पे है आपका, मैं दिखाता हूँ, ये है आपका डैम, ठीक है, ये है आपका डैम, ठीक है, आपको दिख गया, ये है आपका डैम। तो बेसिकली यहाँ पे आप देखना लायक क्या चीज़ है, यहाँ पे आपको देखने लायक उतना कुछ है नहीं। यहाँ पे कुछ टूरिस्ट स्पॉट है और बस आपका जो HALALI RIVER है अब आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो आपका HALALI RIVER अब आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो ये है आपका HALALI RIVER। तो एक और चीज़ आपको देखना है कि यहाँ पे उन लोगों ने एक छोटी सी नहर निकाली है, ठीक है, ये आप देख रहे हो, ये एक छोटी सी नहर निकाली है। तो बेसिकली इसका आइडिया यही है कि मतलब अगर यहाँ पे पानी ज़्यादा है तो कुछ एरियाज़ में आपका जो पानी है वो डाइवर्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से ये छोटा सा एक कैनाल निकाला है, ठीक है, ये है हलाली कनाल। तो यहाँ से ये जो पानी है डाइवर्ट कर दिया गया है। बहुत सॉलिड इंजीनियरिंग की है इन लोगों ने, ठीक है। तो ये सब देखने लायक चीज़ें हैं। तो ये रहा आपका HALALI RIVER, ठीक है। तो डैम के बाद आपको जाना है अब सीधे आपको विदिशा में ये जुड़ेगा आपका बेटवा रिवर में। तो चलिए हम सीधे वहीं चलते हैं। तो वहाँ पे एक घाट बनेगा, तो बेसिकली वो है सबसे इम्पोर्टेंट। तो ये है आपका विदिशा का एरिया, हम पहुँचने वाले हैं एक घाट, उसको कहते हैं त्रिवेणी घाट। त्रिवेणी घाट में आपका ये बेटवा रिवर से जुड़ जाएगा, ठीक है। और त्रिवेणी घाट है आपका कहाँ पे, विदिशा में। तो हम पहुँचने वाले हैं, पहुँचने वाले और हम पहुँच गए। ये है आपका त्रिवेणी घाट, ठीक है, ये है आपका त्रिवेणी घाट, ठीक है। ये है आपकी बेटवा रिवर, ठीक है, और ये है आपकी HALALI RIVER। समझ में आ रहा है आपको? ये है आपकी बेटवा रिवर और ये है आपकी HALALI RIVER, ठीक है, बढ़िया। अच्छा, यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, ठीक है, आपने शायद इसके बारे में सुना होगा, अगर थोड़ा सा एमपीपीएससी के बारे में थोड़ा भी पढ़ा है, एंशिएंट हिस्ट्री एमपीपीएससी का पढ़ा है, तो आपने उसके बारे में तो पढ़ा होगा, हेलीडोरस पिलर, ठीक है, हेलीडोरस स्तंभ, इसके बारे में आपने सुना ही होगा। अगर नहीं सुना तो कोई टेंशन नहीं, आपको आर्ट और कल्चर के बारे में या एंशिएंट हिस्ट्री में आपको हेलियोडोरस पिलर के बारे में समझाया जाएगा। तो बेसिकली हुआ क्या कि आपको इंडो ग्रीक्स के बारे में तो पता ही होगा। इंडो ग्रीक्स बेसिकली जो आपके सेल्यूकस निकेटर हैं, ठीक है, तो वहाँ का जो गवर्नर, जो सेल्यूकस निकेटर, वो कह सकते हैं आपका जो, अ, अफगानिस्तान कंधार वाला जो एरिया है, तो उस एरिया में इंडो ग्रीक्स रहते थे, ठीक है। जो अलेक्जेंडर, जो अलेक्जेंडर जो ग्रेट थे, ठीक है, अलेक्जेंडर द महान, उनके जो जनरल्स है वहाँ पे रहते थे। और हमारे जो मौर्यन एम्परर है उनके साथ बनती नहीं थी और लड़ाई हुई थी, और हमारे मौर्यन एम्परर, अ, चंद्रगुप्त मौर्य ने इनको हरा दिया था। तो धीरे धीरे हम लोग में रिश्ता बनने लग गया, ठीक है, तो ये तो आपको पता ही होगा, रिश्ता बनने लग गया था। और रिश्ता बनते बनते ये लोग जो इंडो ग्रीक्स हैं वो इंडिया में आने लग गए। और इंडो ग्रीक का एक एम्बेसडर था हेलियोडोरस, ठीक है, हेलियोडोरस एक एम्बेसडर था, वो इंडिया में आके रहने लगा। अब इंडिया में आके रहने लगा तो फिर वो कन्वर्ट हो गया वैष्णविज्म में, हिंदुइज्म में कन्वर्ट हो गया, स्पेशली वैष्णविज्म में।
और इसके लिए उसने यहाँ पे एक पिलर बनाया है, ठीक है, यहाँ पे एक पिलर बनाया है, मैं वो दिखा नहीं सकता, ठीक है। तो वो इस एरिया में है, ये आपको दिख रहा है ना, हेलियोडोरस पिलर, ठीक है, हेलियोडोरस पिलर, तो ये है वो पिलर, ठीक है। तो आपको पिक्चर में दिख रहा है, एक बार देख ही लेते हैं। तो ये है आपका हेलियोडोरस पिलर, ठीक है, बढ़िया सा हेलियोडोरस पिलर, ठीक है। तो बेसिकली वही चीज़ है। तो ये यहाँ पे है हेलियोडोरस पिलर, ये शायद दिख जाए तो अच्छा है, पर मेरे को नहीं लगता उतना डिटेल में जाएगा, नहीं उतना नहीं जा रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे है वो हेलियोडोरस पिलर। अच्छा, अब इसकी खासियत क्या क्या है, तो ये बना हुआ है आपका बेस नगर में, बेस नगर है आपका विदिशा में, ठीक है। और इसको बेसिकली गरुड़ा पिलर भी कह सकते हैं। और ये इंडो ग्रीक जो किंग थे वहाँ के जो एम्बेसडर है उसको यहाँ पे भेजा था हेलियोडोरस, उसने यहाँ पे लगवाया है। और इसकी सबसे मेन खास बात है, ये 1827 में अलेक्जेंडर कनिंगहैम उनने डिस्कवर किया था, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंगहैम ने। अच्छा, और इसकी खासियत है कि ये वैष्णविज्म से रिलेटेड है। अच्छा, एक दो चीज़ें और हैं HALALI RIVER के ऊपर। HALALI RIVER बेसिकली उसको भैंस रिवर भी कहा जाता है, ठीक है। और ये जो पूरा एरिया है उसको भैंस नगर भी कहा जाता है, ठीक है। और ये बहुत ही फर्टाइल एरिया है, ठीक है, कि आप देख ही रहे हो क्योंकि यहाँ पे दो रिवर्स आके मिल रही है, तो कितना अच्छा सॉलिड पानी आता होगा और कितना फर्टाइल एरिया है। तो ये एरिया बहुत ही फेमस एरिया है, बहुत ही फर्टाइल एरिया है। और इसको HALALI RIVER इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे मोहम्मद दोस्त खान एक जो रूलर थे एमपी के, उनने यहाँ पे बहुत सारे राजपूतों का वध किया था, ठीक है, HALALI RIVER के ऊपर। और इसीलिए यहाँ पे जो रिवर है वो लाल हो गई थी, ठीक है, ऐसे कहा जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे इसको HALALI RIVER नाम दिया गया। अच्छा, और एक दो चीज़, ये 38 किलोमीटर्स दूर तक चलता है, ये तो ऑब्वियसली बात कर चुके होंगे अपन, अपन लेक्चर में। और यहाँ पे तो ये है आपका त्रिवेणी घाट, त्रिवेणी घाट में ये बेतवा रिवर से आके मिल जाता है, बस इतना ही।